साउथ इस्टन कोल फिल्ट्स लिमिटेड सेसील प्रबंधन ने युवाओं को रोजगार से जोड़ने निशुलक आवासिय कौशल विकास प्रेशिक्षन कारिक्रम की शुरुवात की है वर्तमान में 220 युवाओं को 6 माह का कौशल विकास का आवासिय प्रेशिक्षन दिया जा रहा है सिपेट के वरिष्ट तक्वनिक अधिकारी मनोच कुमार राजपूत ने बताया कि कोर्बा में संचालित सिपेट संस्थान में प्लास्थिक से सम्वंदित मशीन आपरेटर प्लास्टिक प्रोस्थेसिंग सहित इंजेक्षन मोलडिंग का तक्नीकि प्रेशिक्षन दिया जा रहा है प्रस्रिक्षन के बाद युवाओं को प्रदेश सहित दूसरे राज्यों में संचालित उद्योग और कमपनियों में प्लेस्मेंट दिलाए जाते हैं प्रस्रिक्षन के बाद में इन हम लोग कमपनी में विभिन कमपनी जो देश में प्रदेश में हैं उनमें प्लेस्मेंट दिलाते है वहीं S.E.C.L. के प्रयास से शुरू किये गए इस आवास्य प्रस्रिक्षन में चैनेत युवाओं ने भी प्रस्रिक्षन कारिक्रम की सरहनक की है उन्होंने बताया कि प्रस्रिक्षन मिलने से आने वाले समय में उन्हें आसानी से बहतर रोज़गार मिल सकेगा हम लोग हमेशा प्लास्टिक का यूज करते हैं लेकिन प्लास्टिक के जो समान है वो कैसे बनता है मालूम नहीं होता तो यहां हम लोग प्लास्टिक जो हो एकदम नया फिल्ड मतलब बहुत नया फिल्ड जिसके बारे में हम लोग यहां कुछ नया सीखने है इस बारे में जानकारी देते हुए S.E.C.L. के जनसंपर कदिकारी डॉक्टर सनीश चंदर ने बताया कि पहले चरण में 220 बच्चों को कोर्बा के सिपेट में और 80 बच्चों को रायपूर के सिपेट में आवासी प्रेशिक्षन दिया जा रहा है सिपेट जो है उसके साथ टायप किया है अनुबंद किया है जिसके तहत 36 कड के जो S.E.C.L. के संचालन के जिले हैं जैसे कोर्बा हो गया रायकड हो गया इत्यादी जिलों में से चैनित कुल 520 अव्यर्थियों को बेरुजगार यूगों को स्किल डिवलक्मेंट का प्रसिक की है इसमें 220 बच्चे जो है वो कोर्बा में तरह असी बच्चे रायपूर में प्रसिक्षिन ले रहे हैं चालीस बच्चों को प्रसिक्षित किया गया था रायपूर में और हंड़ेट परसेंट उनके प्लेस्मेंट हुई थी गौर्दलबे के S.E.C.L. प्रबंधन कोईला उत्पादन के क्षित्र में कीर्दिमान हासिल करने के साथ ही सामाजिक दाइत्मों के कारिक्रम संचालित करने में भी महतुपूर्ण भूमिका निभा रहा है